जो जनता का एक तरीके से फैसला रहा था वो कांग्रेस के पक्ष में रहा था। तो इस बार भारतीय जनता पार्टी एड़ी चोटी का जोर लगाकर इस चुनाव को जीतने की भरपूर कोशिश करेगी।
हर किसी नेता को ये जिम्मेदारी नहीं देती कि उनके साथ मंच साझा करते हुए नजर आए। तो इस बार देखा जाए यहाँ पर दिया कुमारी को लेकर संकेत मिल रहे हैं। ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर कांग्रेस से एक बड़ी चूक ये भी होती हुई नजर आ रही है कि ashok gehlot को आज भी जनता स्वीकार नहीं कर पा रही है, क्योंकि बात जब sachin pilot की आती है तो बार बार यहाँ पर sachin pilot को ही समर्थन मिलता है, तो चाहे मास्टर स्ट्रोक हो।
तो जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं उनको ये इशारतन कहा गया होगा, उनको कहीं ना कहीं इस बात की जानकारी होगी कि आने वाले चुनाव जो हैं उसके नतीजों के बाद मुख्यमंत्री के चेहरे के रूप में उन्हें ही नियुक्त किया जाए।
देखिए, कहा भी जा सकता है, क्योंकि अगर मैं यहाँ ये कहूँ कि देश की जो सबसे बड़ी पार्टी है यहाँ पर, तो पहले नंबर पे नाम तो बीजेपी का आता है। अब चाहे यहाँ पर जनता कुछ भी कहे या मंत्री कुछ भी कहे, लेकिन इस वक्त अगर पहले नंबर पर देखा जाए तो भाजपा का नाम सबसे पहले आ रहा है। अगर मैं बात करूं कि जुलाई के महीने में एक सर्वे हुआ था, उस सर्वे में कहीं ना कहीं कांग्रेस पहले नंबर पर आ रही थी, लेकिन अक्टूबर का एक सर्वे सामने आया जिसमें अभी भी पहले नंबर पर भाजपा है। तो कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस को भी ये डर है कि राजस्थान में भाजपा ना आ जाए।
नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। 2024 के आम चुनावों में अब बहुत ही कम समय रह गया है, लेकिन उससे पहले 2023 में देश के 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं और उन्हीं 5 राज्यों में मध्य प्रदेश और राजस्थान ऐसे 2 राज्य हैं जिनकी सबसे ज्यादा चर्चा है और यही वे 2 राज्य हैं जहां पर एंटी इनकम्बेंसी यानी सत्ता विरोधी लहर अपने जोरों पर है। इस बात का अंदाजा आप इस चीज से लगा सकते हैं कि मध्य प्रदेश से जो खबरें सामने आ रही हैं उनसे यही पता चल रहा है कि बीजेपी इस दफा shivraj singh chouhan को केवल मुख्यमंत्री के पद से हटाने का ही नहीं बल्कि उनकी टिकट काटने तक का अपना मन बना चुकी है। इसके अलावा कांग्रेस के मुख्यमंत्री, इसके अलावा राजस्थान से कांग्रेस के मुख्यमंत्री ashok gehlot ने एक जनसभा को संबोधित करते हुए कहा था कि अगर प्रदेश में बीजेपी की सरकार बनती है तो मेरी उनसे अपील है कि वे कांग्रेस की चलाई हुई योजनाओं को खत्म ना करें और उन्हें चलाती चली जाए। ऐसे में इन्हीं कुछ सवालों के जवाब हम अपने न्यूज रूम से ही अपने साथियों के बीच से तलाशेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे साथ नेहा यहाँ पर मौजूद हैं। नेहा, सबसे पहले मेरा सवाल आपसे ये रहेगा कि राजस्थान के जो मुख्यमंत्री ashok gehlot हैं, उन्होंने एक जनसभा में कहा था कि बीजेपी सरकार अगर सत्ता में आती है तो वे कांग्रेस की चलाई हुई योजनाओं को खत्म ना करें। तो क्या लगता है आपको कि उन्होंने इस तरह का बयान क्यों दिया?
देखिए, यहाँ पर राजस्थान की मैं सबसे पहले बात करूँ अक्षय, तो राजस्थान में देखा जा रहा है कि इस वक्त कांग्रेस की सरकार है, लेकिन कांग्रेस की सरकार वहाँ पर है तो, लेकिन आप देख रहे हैं कि काफ़ी लंबे समय से इस कांग्रेस की आंतरिक कलह वहाँ नजर आ रही है। और जैसे कि आपने बताया कि एक जनसभा में जो ashok gehlot है उन्होंने कहा था कि जो बीजेपी की जितनी भी वो है चल रही है उनको वो ख़त्म कर देंगे। तो देखिए, बीजेपी अगर वहाँ पर होती और बीजेपी की कोई ऐसी नियम वहाँ पर चलते होते तो और कांग्रेस की सरकार बनती तो शायद कांग्रेस भी खत्म करती, क्योंकि जो भी सरकार आती है वो अपने हिसाब से हर चीज़ को चलाती है। तो हो सकता है कि यहाँ पर ashok gehlot ने ये बात कही हो कि बीजेपी आएगी तो हमारी सारी चीज़ों को यहाँ पर खत्म कर देगी।
तो यहाँ पर ashok gehlot को लगता है कि बीजेपी आ सकती है?
देखिए, कहा भी जा सकता है, क्योंकि अगर मैं यहाँ ये कहूँ कि देश की जो सबसे बड़ी पार्टी है यहाँ पर, तो पहले नंबर पे नाम तो बीजेपी का आता है। अब चाहे यहाँ पर जनता कुछ भी कहे या मंत्री कुछ भी कहे, लेकिन इस वक्त अगर पहले नंबर पर देखा जाए तो भाजपा का नाम सबसे पहले आ रहा है। अगर मैं बात करूं कि जुलाई के महीने में एक सर्वे हुआ था, उस सर्वे में कहीं ना कहीं कांग्रेस पहले नंबर पर आ रही थी, लेकिन अक्टूबर का एक सर्वे सामने आया जिसमें अभी भी पहले नंबर पर भाजपा है। तो कहा जा सकता है कि कहीं ना कहीं कांग्रेस को भी ये डर है कि राजस्थान में भाजपा ना आ जाए।
तो नेहा का कहना है कि कांग्रेस को डर है पूरी तरह से कि राजस्थान में भाजपा ना जाए, क्योंकि वो देश की इस समय सबसे बड़ी पार्टी है। ऐसे में हमारे साथ यहाँ पर अबरार है, अबरार से सवाल करते हैं। अबरार, जैसे कि मध्य प्रदेश से जो खबरें सामने आ रही हैं, खास तौर पर shivraj singh chouhan को लेकर के कि पार्टी उन्हें इस दफा सीएम का चेहरा ही नहीं बल्कि टिकट ना देने तक का अपना मन बना चुकी है, तो क्या लगता है आपको कि अगर बीजेपी की तरफ से ये ऐलान होता है कि shivraj singh chouhan चुनाव नहीं लड़ेंगे और बीजेपी अगर अपने केंद्रीय चेहरों के बल पर मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव जीत जाती है तो मुख्यमंत्री कौन हो सकता है, क्या लगता है आपको?
देखिए, बिल्कुल shivraj singh chouhan इस समय भले ही जो है मध्य प्रदेश में कहीं ना कहीं कई चेहरों की बात हो रही हो, लेकिन जितने लंबे समय तक और भारतीय जनता पार्टी का जितना अटूट भरोसा है shivraj singh chouhan पर, मुझे नहीं लगता कि मुख्यमंत्री पद के लिए किसी और चेहरे को जिम्मेदारी दी जाएगी, क्योंकि अभी भी देखा जाए तो लंबे समय तक मुख्यमंत्री बने रहने का अगर किसी के पास सबसे ज़्यादा आप कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के भीतर अनुभव है तो वो shivraj singh chouhan है। लेकिन इस बार ऐसा लग रहा है कि बीजेपी कुछ नया करने के मूड में नजर आ रही है, क्योंकि कई नए चेहरों को, खास करके केंद्र के चेहरों को अगर चुनावी रण में उतारा जा रहा है तो जाहिर सी बात है कि कोई ना कोई बड़ा प्लान होगा। लेकिन इस पर इतनी मजबूती से नहीं कहा जा सकता कि मध्य प्रदेश में जो है सीएम के चेहरे के तौर पर shivraj singh chouhan को रिप्लेस किया जा सकता है। फिलहाल अगर देखा जाए तो जिस ढंग से वो लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ मंच को साझा कर रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ वो कहीं ना कहीं उन तमाम बातों को साझा कर रहे हैं जो स्थानीय मुद्दे हैं, खासतौर से मध्य प्रदेश के, उसको लेकर के वो जनता के बीच जा कर के इस बात को समझने का प्रयास कर रहे हैं।
और उनके द्वारा जो तमाम योजनाएं लागू की गई हैं उन्हीं योजनाओं का फीडबैक वो जनता के बीच जाकर के समझ रहे हैं। तो जाहिर सी बात है कि कहीं ना कहीं उनको ये इशारतन कहा गया होगा, उनको कहीं ना कहीं इस बात की जानकारी होगी कि आने वाले चुनाव जो हैं उसके नतीजों के बाद मुख्यमंत्री के चेहरे के रूप में उन्हें ही नियुक्त किया जाएगा।
चलिए, मुख्यमंत्री का जो चुनाव होगा वो तो चुनावी नतीजों के बाद जो चुनावी नतीजे आएंगे उसके बाद तय होगा कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा। लेकिन उससे पहले जो बीजेपी ने मध्य प्रदेश के रण में अपने 7 सांसद और 3 केंद्रीय मंत्री उतारे, तो क्या लगता है कि जो अगली सूची बीजेपी मध्य प्रदेश में लाने वाली है, क्या उसमें भी और सांसद मिल सकते हैं देखने के लिए?
देखिए, बिल्कुल ऐसा हो सकता है क्योंकि बीजेपी के भीतर कहीं ना कहीं एक बड़ा आप कह सकते हैं कि यहाँ पर अनुशासन नज़र आता है, ख़ास करके सीटों के बंटवारे को लेकर के जब जो है बड़े बड़े चेहरों को कहीं ना कहीं चुनाव में उतारा जाता है तो हो सकता है कि जो 5 मंत्री मध्य प्रदेश कोटे से केंद्र में हैं उनमें से 3 मंत्रियों का नाम आ चुका है, तो ऐसे में अगर 2 और जो चेहरे बचे हैं उनका भी नाम आ सकता है। तो बीजेपी के इस फैसले के खिलाफ कोई भी नेता जाने की हिम्मत नहीं करेगा क्योंकि मध्य प्रदेश में चुनाव जाहिर सी बात है कि बीजेपी को ये बात पता है कि पिछले बार का जो जनता का एक तरीके से फैसला रहा था वो कांग्रेस के पक्ष में रहा था, तो इस बार भारतीय जनता पार्टी एड़ी चोटी का जोर लगाकर इस चुनाव को जीतने की भरपूर कोशिश करेगी।
तो ये तो हुई मध्य प्रदेश की बात। राजस्थान की अगर बात करें तो हमारे साथ हमारे साथी यहाँ पर प्रियांशी मौजूद है। प्रियांशी, आज ही राजस्थान के जो मुख्यमंत्री हैं ashok gehlot, उनकी तरफ से बयान आया है कि राजस्थान में भी जातीय सर्वेक्षण अब कांग्रेस पार्टी कराने वाली है और ये जो बयान उनकी तरफ से आया है, ये ऐलान कांग्रेस पार्टी की तरफ से राज्य में ठीक आचार संहिता लागू होने से ठीक पहले किया गया है। क्या लगता है ये मास्टर स्ट्रोक होगा जो राजस्थान में एंटी इनकम्बेंसी की लहर है, क्या कांग्रेस अपनी इस मास्टर स्ट्रोक से सत्ता विरोधी लहर को काट पाएगी?
देखिए, फिलहाल तो देखा जाए तो कांग्रेस जिस तरीके से कर्नाटक को लेकर बार बार कर्नाटक का यहाँ पर एग्जाम्पल दिया जा रहा है कि 136 विधानसभा सीटों पर कर्नाटक में उन्होंने जीत हासिल की, तो उसी फॉर्मूले की तर्ज पर मध्य प्रदेश में चुनाव लड़े जाएंगे और कहीं ना कहीं उस फॉर्मूले को राजस्थान में भी लागू किया जा सकता है, क्योंकि बीजेपी बार बार गुजरात मॉडल को ही आगे रखती है। तो आज जिस तरह से सीएम ashok gehlot ने ऐलान किया है, कहीं ना कहीं देखा जाए तो अक्षय, आप ये बात भी बखूबी समझते हैं कि कांग्रेस की तरफ से कोई भी ऐलान किया जाए, लेकिन बीजेपी यहाँ पर दो कदम आगे चलती हुई नजर आती है। बीजेपी ने अब तक सीएम उम्मीदवार को लेकर भी कोई खुलासा नहीं किया है, सस्पेंस अब भी बरकरार रखा गया है। दिखाया तो यही जा रहा है कि वसुंधरा राजे को कहीं ना कहीं यहां पर साइडलाइन किया जाएगा, लेकिन सीएम ashok gehlot को एक बार फिर से आगे किया जाएगा, ये दावे किए जा रहे हैं। ऐसे में देखा जाए तो यहाँ पर कांग्रेस से एक बड़ी चूक ये भी होती हुई नजर आ रही है कि ashok gehlot को आज भी जनता स्वीकार नहीं कर पा रही है, क्योंकि बात जब सचिन पायलट की आती है तो बार बार यहाँ पर सचिन पायलट को ही समर्थन मिलता है। तो चाहे मास्टर स्ट्रोक हो, चाहे यहाँ पर कोई भी अहम फैसले हों। और CWC की जो बैठक की गई है उस बैठक को लेकर भी यहाँ पर यही बातें सामने आई हैं कि मध्य प्रदेश में जिस तरीके से पहली सूची जो जारी की जाएगी, पितृपक्ष के चलते पहली सूची जारी नहीं की गई, लेकिन जैसे ही ये पितृपक्ष खत्म हो जाते हैं उसके बाद पहली लिस्ट जारी कर दी जाएगी और इसके बाद राजस्थान की बारी आएगी। और राजस्थान में देखा जाए अब आपको राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे दौरा करते हुए नजर आएंगे। तो देखा जाए दिसंबर में ये चुनाव बताए जा रहे हैं और ऐसे में मध्य प्रदेश भी है, तो कांग्रेस के लिए यहाँ पर फूक फूक कर कदम रखने की बेहद जरूरत है, क्योंकि मध्य प्रदेश में बीजेपी सत्ता में है, लेकिन राजस्थान में बीजेपी सत्ता में आने की पूरी पूरी कोशिशों में जुटी हुई है। तो ऐसे में देखा जाए यहाँ पर कांग्रेस को कुछ अहम फैसले ऐसे भी लेने होंगे जिन्हें वह सस्पेंस बनाकर भी रखे और कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए वह एक बड़ा झटका भी साबित होता हुआ नजर आए।
कांग्रेस का आपने जिक्र किया, इस बीच आपने कहा कि बीजेपी कहीं ना कहीं दरकिनार कर रही है, थोड़ा किनारे लेकर चल रही है वसुंधरा राजे को, तो कौन उनका मुख्यमंत्री का चेहरा हो सकता है?
देखिए, इस बीच और इस दौरान एक ही चर्चा हो रही है और ये चर्चा हो रही है महारानी जो कही जाती है राजस्थान में एक और, ना सिर्फ वसुंधरा राजे बल्कि दिया कुमारी भी। तो दिया कुमारी को लेकर इस वजह से संकेत तेज हो गए, इशारे इस वजह से मिल गए हैं। दिया कुमारी को लेकर यही कहा जा रहा है कि मंच पर पीएम मोदी के साथ वह नजर आती हैं। वसुंधरा राजे कई बार देखा गया है वह साइडलाइन होती हुई नजर आई है, मंच पर नजर तक नहीं आई है, नाराजगी जाहिर कर रही हैं। और अमूमन देखा जाए तो पीएम मोदी हर किसी नेता को ये जिम्मेदारी नहीं देते कि उनके साथ मंच साझा करते हुए नजर आए। तो इस बार देखा जाए यहाँ पर दिया कुमारी को लेकर संकेत मिल रहे हैं।
तो सुना आपने कि जो राजस्थान में सत्ता विरोधी लहर है उसका पूरी तरह से आशंका उसकी कांग्रेस को भी है, जिसके चलते ashok gehlot ने इस तरह का बयान दिया था। वहीं बीजेपी अगर सत्ता में राजस्थान की आती है तो दिया कुमारी एक बहुत ही बड़ा विकल्प वहां पर हो सकता है राजस्थान में बीजेपी की तरफ से। इसके अलावा मध्य प्रदेश में जिस तरह से shivraj singh chouhan जैसे बड़े नेता को बीजेपी दरकिनार कर रही है, ध्यान दें यहाँ पर shivraj singh chouhan 15 साल से भी लंबे वक्त तक मध्य प्रदेश में बीजेपी की ओर से मुख्यमंत्री रह चुके हैं, बावजूद उसके उन्हें दरकिनार किया जा रहा है। ऐसे में बीजेपी की जो एक्सपेरिमेंट वाली बात है, गुजरात मॉडल वाली बात है, वो भी यहाँ पर हमें पूरी तरह से लागू होती हुई दिखती है। जिस तरह से बीते साल के गुजरात विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने उन तमाम विधायकों के टिकट भी काट दिए थे जिन्हें पिछले चुनावों में अपनी सीट से जीत हासिल हुई थी। बहरहाल देखना है कि क्या होता है और किसकी सरकार बनती है, ताज किसके सर बनता है। फिलहाल के इस खास पेशकश में इतना ही। देखते रहिए SPN9news।